Hey everyone, my name is Apurva. Welcome back to our YouTube channel. Today I am going to discuss about writ कि हमारे Constitution में कितनी writs हैं और कहाँ पे ये पावर असाइंड है और किस किस को असाइंड है। सो बेसिकली writs जो है Article 32 के अंदर पार्लियामेंट ने Supreme Court को ये पावर असाइन की है कि वो रिट इशू या फिर कोई भी ऑर्डर Article 32 के अंदर दे सकता है। 226 में High Court के पास में ये पावर है रिट इशू करने की या फिर कोई भी ऑर्डर देने की। अब मैं बात करूं अगर Article 32 की और Article 226 की, तो यहीं पे मैं क्लियर करना चाहूंगी कि Article 226 जो है वो वाइडर कंसेप्ट है देन Article 32, क्योंकि Article 226 में High Court के पास ज़्यादा पावर है in contest to Supreme Court. Supreme Court के पास में सिर्फ फंडामेंटल राइट के कंटेस्ट में ही सिर्फ पावर है कि अगर कोई भी फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होता है, कोई भी ब्रीच होता है, तो उस केस में आप Supreme Court के पास Article 32 में जा सकते हैं, क्योंकि ये एक टाइप की कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी प्लस एक फंडामेंटल राइट है। तो हम आते हैं नेक्स्ट, इसमें बी आर अंबेडकर जी ने रिट को Article 32 को सोल ऑफ Constitution भी कहा है। सो, अब हम बात करते हैं कौन से रिट Article 32 में और Article 226 में बताई गई हैं। दोनों में writs तो पांच ही टाइप की हैं जो मेरे सामने इस टाइम लिखी हुई हैं। पहली है Habeas Corpus, दूसरी है Mandamous, तीसरी है Prohibition, चौथी है Certiorari और लास्ट है Quo Warranto। अब इन सारी writs को, पांचों रिट को हम एक ब्रीफ में डिस्कस करेंगे कौन से रिट में क्या होता है। अब हम लोग writs को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले बात करते हैं Habeas Corpus की। Habeas Corpus में है to have the body of, इसका मतलब होता है इसके अंतर्गत Supreme Court उस पर्सन को ऑर्डर करती है जिसने किसी और पर्सन को डिटेन करके रखा हो, किसी को कब्जे में करके रखा हो या किसी को बंदी बना के रखा हो, उस पर्सन को वो अपने सामने कोर्ट के सामने प्रेजेंट करने का ऑर्डर देती है। फिर उसके बाद वो डिटेंशन इलीगल है या फिर लीगल है, इसको एग्जामिन करती है, that is examine the legality of detention. अगर वो मान लीजिए डिटेंशन इलीगल निकला तो तुरंत कोर्ट ऑर्डर करेगी कि आप उस पर्सन को छोड़ दीजिए। अगर वो डिटेंशन सही निकला तो बोलेगी ठीक है आप उसको डिटेन करके रखिए। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए ए पर्सन है, उसने बी पर्सन को अपने पास में बंदी बना के रखा हुआ है, तो अगर ये उसने सिर्फ इसलिए करके रखा हुआ है क्योंकि बी उसको बहुत परेशान करता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा चीज़ें कर रहा है, इसी सिर्फ केस में उसने बी को बंदी बना लिया। तो इस केस में अगर कोर्ट को लगता है कि इतना कोई सीरियस मैटर नहीं था कि उसको ये एक्शन लेना चाहिए था, तो कोर्ट तुरंत ए को बोलेगा कि आप बी को छोड़ दीजिए, बी को डिटेन नहीं कर सकते। अब एक क्वेश्चन आता है कि Habeas Corpus के अंदर किस पर्सन के अगेंस्ट में रिट इश्यू होती है, तो ये writ public authority as well as private authority, कह सकते हैं कि स्टेट और इंडिविजुअल दोनों के अगेंस्ट में ये रिट इशू हो सकती है। एक चीज और, ये अकेली ऐसी रिट है जो दोनों के अगेंस्ट में इशू होती है।
अब हम बात कर लेते हैं Habeas Corpus के ऑब्जेक्टिव की। इसका सिंपल ऑब्जेक्टिव है कि किसी भी पर्सन को इलीगल डिटेंशन, अगर किसी ने गलत तरीके से किसी को डिटेन किया है उससे फ्री करना। हम इसमें केस की बात करते हैं सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत फेमस केस है, जिसके अंतर्गत बोला गया था कि किसी भी डिटेनी के साथ में अगर इनह्यूमन, गलत तरीके से इनह्यूमन बिहेवियर हो रहा है तो उसको इसके अंदर प्रोटेक्शन मिलता है। इसमें एक बहुत फेमस केस है एडीएम जबलपुर का केस, जिसको Habeas Corpus केस भी कहते हैं, सो उसको याद रखिएगा। अब ये रिट कहाँ इशू नहीं होती? ये रिट वहाँ इशू नहीं होती है जहाँ पे अगर आपने High Court में एप्लीकेशन दी है और जो डिटेंशन हुआ है वो outside the jurisdiction of High Court है, तो उस केस में ये रिट इशू नहीं हो सकती। सेकेंड, जब जहाँ पे डिटेंशन लॉफुल है, डिटेंशन ही गलत नहीं है, तो उस केस में ये रिट इशू नहीं होगी। अगर कोई भी कॉम्पिटेंट कोर्ट ने कॉम्पिटेंट कोर्ट ने किसी भी टाइप का डिटेंशन किया है तो उस केस में भी रिट इशू नहीं होगी। अगर proceeding is for the contempt of legislature या फिर कोर्ट के द्वारा है तो उस केस में भी रिट इशू नहीं होगी। अब हम लोग बात करते हैं दूसरी रिट की, Mandamous. Mandamous में आता है टू कमांड या फिर वी कमांड। इसके अंतर्गत कोर्ट जो है ऑर्डर करता है पब्लिक ऑफिशियल्स को, पूछता है उनसे टू परफॉर्म देयर ऑफिशियल या फिर पब्लिक ड्यूटी। कब कहता है? जब वो लोग नहीं करते, रिफ्यूज करते हैं या फिर वो लोग फेल हो जाते हैं कोई भी ऑफिशियल या फिर पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म करने में। तो इसमें क्या होता है, एक पर्सन को बोला जाता है कि लीगल ड्यूटी को परफॉर्म करें। कब कहा जाता है परफॉर्म करने को? जब वो लोग फेल हो जाते हैं उसको परफॉर्म करने में। कौन लोग? पब्लिक ऑफिशियल्स। अब किसके अगेंस्ट में ये रिट इश्यू हो सकती है? ये पब्लिक बॉडी के अगेंस्ट में इश्यू हो सकती है, मतलब कि पब्लिक ऑफिशियल को, किसी भी कॉर्पोरेशन के अगेंस्ट में इश्यू हो सकती है, इंफीरियर कोर्ट के अगेंस्ट में इश्यू हो सकती है, ट्रिब्यूनल या फिर किसी भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में ये रिट इश्यू हो सकती है। बेसिकली ओवरऑल इस रिट के अंतर्गत कोर्ट जो है कमांड करती है, ये रिट प्राइवेट पर्सन के अगेंस्ट में नहीं इश्यू होती। अब हम लोग डिस्कस करते हैं Prohibition और Certiorari को, क्योंकि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रिट हैं और दोनों को ही जुडिशियल रिट कहा जाता है, तो इसका डिफरेंस सही क्लियर हो जाए इसीलिए मैंने दोनों को साथ में लिया है। पहली चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है यहीं से क्लियर कर लीजिए, Prohibition और Certiorari जो है वो जुडिशियल या फिर क्वासी जुडिशियल के केस में ही एप्लीकेबल होती है। ये लेजिस्लेटिव, एडमिनिस्ट्रेशन और प्राइवेट पर्सन के अगेंस्ट में इशू नहीं होती है। Prohibition को कहते हैं टू फॉरवर्ड या फिर हम आम भाषा में कह सकते हैं रोक लगाना या स्टे लगाना। इसमें क्या होता है कि इसमें हायर कोर्ट, कोई भी हायर कोर्ट इंफीरियर कोर्ट या फिर ट्रिब्यूनल को किसी भी तरीके का एक्सेस जुरिडिक्शन करने से रोकती है। प्लस अगर उसने कोई भी ऐसा काम किया है, ऐसे जुरिडिक्शन में काम कर रही है, केस को डील कर रही है जो उसके में है ही नहीं, उससे वो उसको किसी भी इंफीरियर कोर्ट को रोकती है। इसमें जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि Prohibition तभी लगता है जब केस जो है पेंडिंग होता है, मतलब जजमेंट आने से पहले ही Prohibition का रिट इश्यू हो सकता है। बल्कि Certiorari का जो रिट है वो ऑर्डर आने के बाद ही पास हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं Certiorari के बारे में। Certiorari का मतलब होता है टू बी सर्टिफाइड या फिर इन्फॉर्म्ड। हायर कोर्ट इंफीरियर कोर्ट को या फिर किसी भी ट्रिब्यूनल को ऑर्डर करता है। किस केस में ऑर्डर करता है? जब कोई भी इंफीरियर कोर्ट अपने ज्यूरिडिक्शन से एक्सेस चला जाता है या फिर कोई भी उस केस में एरर ऑफ लॉ होता है या फिर कोई भी कोर्ट लैक ऑफ ज्यूरिडिक्शन की वजह से काम नहीं कर रहा होता है, उस केस में क्या ऑर्डर करता है? दो ऑर्डर करता है। पहला ऑर्डर ये करता है कि या तो फिर वो जो केस पेन चल रहा है उनके पास में उसको वो तुरंत हायर कोर्ट के पास ट्रांसफर कर दे। दूसरी चीज़ वो ये कह सकता है कि उसको स्क्वैश कर दे, उस केस को वहीं पे स्क्वैश कर दे, ख़त्म कर दे। तो यहाँ पे यही होता है कि यहाँ पे इंफीरियर कोर्ट को हायर कोर्ट को इन्फॉर्म करना होता है, बताना होता है कि भाई एक्सेस ऑफ ज्यूरिडिक्शन कैसे चला गया, क्या एरर ऑफ लॉ हो गया। यही इंपॉर्टेंट बात है इसमें कि इसमें जो ऑर्डर है वो क्वैश होता है। Prohibition में वो ऑर्डर के ज्यूरिडिक्शन पे जो कोर्ट जो एक्सरसाइज कर रही है ज्यूरिडिक्शन पे उस पे स्टे लगता है, यहाँ पे रोकता है, वहाँ पे क्वैश। हम लोग बात करते हैं हमारे लास्ट रिट की। लास्ट रिट है हमारे Quo Warranto. इसके अंतर्गत होता है व्हाट अथॉरिटी या फिर वारंट, बाय व्हाट अथॉरिटी या फिर वारंट। इसी से आपको समझ में आ रहा होगा इसके अंतर्गत कोर्ट जो है इंक्वायर करता है। क्या इंक्वायर करता है? Legality of claim of a person to a public officer. इस केस में क्या होता है, इस रिट में क्या होता है, जो कोर्ट है वो पब्लिक ऑफिसर से क्वेश्चन करता है अबाउट बाय व्हाट अथॉरिटी या फिर वारंट से उसने ये काम किया है, या जो भी किसी भी पर्सन ने क्लेम किया है पब्लिक ऑफिसर के अगेंस्ट में उसकी लीगैलिटी को इंक्वायर इसके अंतर्गत। I hope you like this all writs. अगर आपको इन writs को लेके कोई भी क्वेश्चन है, do make sure to comment me in the comment section. I would be answering that. Thank you so much for watching subscribers and follow us on Instagram and Telegram. Bye bye.